सो गाइस आप सभी के लिए मैं एक और वीडियो लेकर आ चुका हूँ और बहुत महीने बाद ये वीडियो डाल रहा हूँ मैं, ठीक है?
चलो भाई।
तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँ कि आप लोग किस तरीके से free fire को download कर सकते हो मतलब normal free fire को। और जिस तरीके से मैं आप लोगों को बताऊँगा, आप लोग डायरेक्ट प्ले स्टोर से download कर पाओगे।
ठीक है।
और अगर download नहीं भी कर पाओगे ना तो भी मैं आप लोगों को डायरेक्ट download लिंक दे दूंगा फाइल की, ठीक है? तो उसको भी आप कर सकते हो मतलब इस तरीके से करोगे तो आप लोगों को आगे दोबारा कभी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर फिर भी नहीं होता तो मेरा तरीका ट्राई कर लेना, ठीक है? तो देखो, आप लोगों को सिंपल सा करना क्या है, आप लोगों को एक वीपीएन इंस्टॉल करना है, ठीक है? इम्यूलेटर और फ़ोन में ये दोनों में काम करेगा, तो आप लोगों को जस्ट करना क्या है, आप लोग स्क्रीन पर देखते रहो। आप लोगों को करना क्या है, सबसे पहले आप लोगों को एक वीपीएन इंस्टॉल कर लेना है। मैं इधर सुपर वीपीएन का यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, इस वीपीएन को आप लोगों को कनेक्ट कर देना है सिंगापुर सर्वर के साथ, ठीक है? तो सिंगापुर सर्वर के साथ कनेक्ट करने के बाद आप लोगों को सिंपल सा क्या करना है, प्ले स्टोर खोलना है। प्ले स्टोर में जाकर आप लोगों को इधर सर्च करना पड़ेगा free fire, ठीक है? free fire जैसे ही आप सर्च करोगे आप लोगों को इधर अपडेट का ऑप्शन दिख जाएगा, तो डायरेक्ट आप लोग इधर से अपडेट कर सकते हो, ठीक है? तो इसमें भी ध्यान देने वाली बात यह है कि आप लोगों को इधर एक न्यू आईडी लगानी पड़ेगी, ठीक है? उसके लिए आप लोगों को वीपीएन के साथ ही इस आईडी को क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है? तो ये सब होने के बाद आप लोगों को इधर free fire का ऑप्शन मिल जाएगा अपडेट का, ठीक है? तो डायरेक्ट आप इधर से अपडेट कर सकते हो। और एक चीज़ ध्यान रखना, देखो अभी टाइमिंग यहाँ कितनी ज़्यादा दिखा रहा है, ठीक है? तो जैसे ही आप लोगों का अपडेट होना स्टार्ट हो जाए तुरंत आप लोगों को इस वीपीएन को यहाँ से ऑफ कर देना है, ठीक है? तो जैसे ही आप लोग इस वीपीएन को ऑफ करोगे आप लोगों की स्पीड एकदम से बढ़ जाएगी, ठीक है? जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो मेरा ऑलमोस्ट download हो भी चुका है। तो यही सबसे बेस्ट तरीका है free fire को अपडेट करने का इंडिया में, ठीक है? आप लोगों के सामने मैंने प्ले स्टोर से ही इसे अपडेट किया है। और अगर आप लोगों को ये तरीका फिर भी नहीं आएगा ना तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, ठीक है? उधर से जाकर आप डायरेक्ट free fire को download कर सकते हो। और जिस जिसको भी free fire खेलने में प्रॉब्लम हो रही है उन सभी को इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि वो लोग भी free fire download कर पाएँ। मैं मिलूंगा आपसे फिर किसी और वीडियो में। Till then take care, bye.
गया।